पहली बार बड़े पर्दे पर हो सकता है संजू बाबा और सलमान खान का आमना सामना। यस, क्योंकि करण जौहर की मच अवेटेड और the most anticipated movie of this year Shuddhi में सलमान खान के खिलाफ नेगेटिव रोल में हो सकते हैं संजय दत्त। अग्निपथ में कांचा चीना का रोल या फिर फिल्म खलनायक में बल्लू का किरदार। संजय दत्त को वैसे भी नेगेटिव रोल्स कुछ ज्यादा ही रास आते हैं, लेकिन सलमान के ऑपोजिट ये रोल करना अपने आप में एक चैलेंजिंग टास्क होगा। क्या है ना, सलमान की फिल्म में या तो सलमान होते हैं या फिर सिर्फ सलमान ही होते हैं। इस फिल्म की कास्टिंग को लेकर पहले भी काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो चुकी है, जहां शुद्धि में पहले ऋतिक रोशन को और उसके बाद रणवीर सिंह को कास्ट करने की बात की गई थी। वो बात खत्म हुई और फिर डिसाइड किया गया कि सलमान खान होंगे इस फिल्म का हिस्सा। यहां तक कि फिल्म की हीरोइन की तलाश अब तक जारी है। पहले दीपिका पादुकोण से भी बात की गई थी और करीना कपूर से भी, लेकिन बात बन नहीं पाई। ये फिल्म दिसंबर 2015 में रिलीज होनी है और अभी तक कास्टिंग को लेकर बहुत सारे डाउट्स चल रहे हैं। बताया जा रहा है कि इस फिल्म के डायरेक्टर करण मल्होत्रा हैं, जिन्होंने अग्निपथ का रीमेक भी डायरेक्ट किया था और ऑब्वियसली उनका और कांचा चीना का कॉम्बिनेशन तो पहले ही सुपरहिट हो चुका है, इसलिए इस बार फिर से इस फिल्म में हो सकते हैं Sanju Baba in the negative role, यानी कि एज the Khalnayak of Shuddhi.